तो students part 5 के बाद हम करेंगे part 6 question number 2 का part 6 क्योंकि हमारे पास है 7 plus under root 3 into 5 plus under root 2 तो ये भी पिछले तमाम parts की तरह ही है तो solution की तरफ चलते हैं इसके तो ये स्टुडेंड मैंने question लिख लिए आपके लिए ये part 6 question number 2 part 6 तो इसको भी हम से उसी तरह solve करेंगे जो हमने लास्ट उपर वाला part 5 question number 2 का solve किया था 7 को 5 से multiply करेंगे then under root 2 से multiply करेंगे और दें अंडरोट 3 को 5 से and then under root 2 से multiply करेंगे सब्सक्राइब ए 7 or 5, 7 5s are 35, plus 7 into under root 2, प्लस अंडरोट 3 into 5, तो सब्सक्राइब ए 5 into under root 3, प्लस अंडरोट 2, अंडरोट 3, यह दो नो बल्टिप्लाई हो के इस्तरा आ जाएंगे, 35, प्लस 7 into under root 2, प्लस 5 into under root 3, प्लस 2 and 3 अलाग लगें, मल्टिप्लाई हो रहें, तो इनको एक रूट के नीचे लेखतेंगे, 2 multiply by 3, तो आंसर मारी पास आ जाएगा, 35, प्लस 7 into under root 2, प्लस 5 into under root 3, प्लस 2 थ्री जर्व, 6, तो यह आगे मारी पास, पास, पार 6 गांसर,